हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का study 5.6 में। आज मैं आप सभी लोगों को परिमेय संख्याओं का भाग करना सिखाएंगे, तो आप लोग ध्यान से समझिएगा। पहला प्रश्न देखिए, तीन बटे पाँच भागे माइनस दो बटे सात लिखा हुआ है, तो इसे कैसे सॉल्व करेंगे? तो यहाँ पर देखिए इसका कुछ नियम होता है। तीन बटे पाँच लिखा हुआ है तो इसे आप उसी तरह लिखेंगे, इसे तीन बटे क्या पाँच ही लिखेंगे। लेकिन जो ये भाग वाला चिन्ह होता है इसको बदल दिया जाता है। जब भी परिमेय संख्याओं का भाग करेंगे तो ये जो भाग वाला चिन्ह है किसमें बदल जाएगा, गुणे के चिन्ह में बदल दिया जाता है। और इसके आगे वाला जो भिन्न लिखा हुआ है माइनस दो बटे सात, उसे उल्टा लिख दिया जाएगा। यानी सात को हम ऊपर लिख देंगे, माइनस दो बट दो जो है उसे हम नीचे लिख देंगे। अब हम क्या करेंगे, इसे बड़े ही आसानी से सॉल्व कर लेंगे। यहाँ पर देखिए कोई भी संख्या किसी से कटने वाली नहीं है, तो अब हम आपस में गुणा कर लेंगे। तीन का गुणा सात में करेंगे कितना हो जाएगा, तीन सते आपका इक्कीस हो जाएगा। बटे का चिन्ह आएंगे, पाँच दूना कितना हो जाएगा आपका दस हो जाएगा। ये प्लस है, ये माइनस है, तो ये माइनस हो जाएगा। अब मैं आपको बताया था कि परिमेय संख्याओं का जो हर है वो माइनस में नहीं होना चाहिए। तब आप क्या करोगे, अगर अंश प्लस में है तो अंश को हम क्या माइनस में लिख देंगे, यानी माइनस इक्कीस बटे क्या कर देंगे, इसको प्लस में कर देंगे, यहाँ पर दस लिख देंगे। यही फाइनली आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा माइनस इक्कीस बटे दस। अब मैं दूसरा सवाल आपको बताता हूँ, वो भी आप लोग ध्यान से समझिएगा। ये देखिए माइनस चार बटे नौ, ये भाग का चिन्ह है, भागे माइनस चार बटे नौ लिखा हुआ है। अब आप क्या करेंगे, आपका पहला स्टेप होना चाहिए, इसको इसी तरह लिखेंगे, माइनस चार बटे नौ है तो माइनस चार बटे हम क्या नौ लिखेंगे। इसके बाद ये भाग का चिन्ह है तो इसे हम क्या गुणे का चिन्ह मानेंगे। इसके आगे वाली जो भिन्न लिखी है माइनस चार बटे नौ, इसका हम उल्टा लिखेंगे। क्या लिखेंगे, नौ को ऊपर लिख देंगे, जो माइनस चार है उसे हम नीचे लिख देंगे। अब देखिए चाहे चाहिए तो आप माइनस चार से माइनस चार को आराम से काट सकते हैं, नौ को नौ से काट सकते हैं। ये देखिए माइनस चार से माइनस चार कट गया, नौ से क्या नौ कट गया। तो जब सब कुछ कट जाता है तो उसका आंसर क्या होता है, एक होता है। फाइनली यही एक आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से परिमेय संख्याओं का भाग बड़े ही आसानी से किया जाता है। ये आपका अगला सवाल है। देखिए तीसरा सवाल है, माइनस आठ बटे पाँच भागे माइनस छः बटे सात लिखा हुआ है। तो आप क्या करोगे, माइनस आठ बटे पाँच है तो माइनस आठ बटे पाँच पहले लिखेंगे, भाग का चिन्ह है तो इसे हम क्या गुणे का चिन्ह बना देंगे। यहाँ पर माइनस छः बटे सात लिखा है तो इसे हम उल्टा लिख देंगे, सात बटे क्या माइनस छः लिख देंगे। अब देखिए कोई भी संख्या किसी से कटने वाली नहीं है तो आप आसानी से क्या इनका गुणा कर लेंगे। आठ देखिए अच्छा से कट जाएगा, तब पर भी आप चाहें तो इसे गुणा करके भी आसानी से काट सकते हैं। आठ सत्य कितना हो जाएगा आपका, छप्पन हो जाएगा। यहाँ पर माइनस है तो माइनस का चिन्ह आएंगे, बटे का चिन्ह आएंगे, पाँच छः कितना हो जाएगा आपका, तीस हो जाएगा। यहाँ पर भी माइनस का चिन्ह है तो माइनस लगा देंगे। अब इसे आप दो से काट सकते हैं, दो अट्ठाईस में कितना होता है, छप्पन होता है, दो पंद्रह में कितना होता है, तीस होता है। यहाँ पर देखिए माइनस का चिन्ह है, यहाँ पर भी माइनस का चिन्ह है। तो जब मैंने आपको बताया था कि परिमेय संख्याओं का अंश भी माइनस में हो, हर भी माइनस में हो, तो वो क्या ऑटोमेटिक प्लस में हो जाता है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, अट्ठाईस बटे पंद्रह, यही आपका फाइनली क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा।
अब यहाँ पर देखिए चौथा सवाल है, एक बटे माइनस छः है तो इसे भी आप क्या कैसे सॉल्व करेंगे, एक बटे माइनस छः लिखेंगे। भाग का चिन्ह है तो इसे हम गुणे का चिन्ह बना देंगे। माइनस एक बटे एक है तो इसे हम उल्टा लिख देंगे, एक को ऊपर लिख देंगे, माइनस एक को नीचे लिख देंगे। अब देखिए आपको क्या करना है, अब आपको आसानी से ऊपर का ऊपर में गुणा कर लेना है। एक गुणे एक करेंगे आपका कितना होगा, एक होगा। यहाँ पर देखिए माइनस छः गुणे एक है तो छः एक के कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। माइनस गुणे माइनस क्या होता है, प्लस होता है, तो यहाँ पर प्लस हो जाएगा। तो एक बटे छः यही आपका क्या हो जाएगा, फाइनली आंसर हो जाएगा। तो मैंने आपको हर टाइप के प्रश्न समझाने का प्रयास किया, तो आशा करता हूँ आपको सारे प्रश्न जरूर समझ में आए होंगे। तो इस प्रकार के मदद वीडियो पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।